नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ श्री Digital Gurukul चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप सबकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, कुछ नया सीखते हैं, जीके के क्वेश्चंस देखते हैं। आज का टॉपिक है हम लोग का खेल और संबंधित शब्द। मोहाली में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नया नाम क्या है? आप सबको पता ही होगा, अभी जो मोहाली में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम बना गया था उसका नया नाम पड़ा है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं क्या है नया नाम। ऑप्शन है ए ओम प्रकाश भारद्वाज अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, या बी धनराज पिलाई अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, या सी ओलंपिक बालवीर सिंह सीनियर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, या डी मेजर ध्यानचंद अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। इसका सही आंसर है C Olympic Balbir Singh senior अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आपका A Andhra Pradesh, B Maharashtra, C Telangana या डी उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर है सी तेलंगाना। आपका अगला क्वेश्चन है, सवाई मानसिंह स्टेडियम निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आपका A Punjab, B Haryana, C Madhya Pradesh, D Rajasthan. बिल्कुल सही आंसर है डी राजस्थान। सवाई मानसिंह जयपुर के राज्य में स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इंडियन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में स्थापित कब हुआ था? ऑप्शन है आपका ए 1875, बी 1864, सी अठारह सौ चौवन या डी अठारह सौ पिचासी। इसका सही आंसर है बी अठारह सौ चौसठ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गुरु गोविंद सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपका A Uttarakhand, B Punjab, C Haryana, D Madhya Pradesh. इसका सही आंसर है बी पंजाब। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे, ये चीज याद रखिएगा। बहुत बार पूछ लेते हैं कि सिखों के दसवें गुरु कौन थे? सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह थे और इनके नाम पे स्टेडियम भी बना है पंजाब में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कलिंगा स्टेडियम भारत की किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Meghalaya, B Mizoram, C Kerala या डी उड़ीसा। इसका सही आंसर है डी उड़ीसा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहाँ है? ऑप्शन है आपका A Indira Gandhi indoor stadium New Delhi, B Netaji indoor stadium Kolkata, C Jawaharlal Nehru stadium New Delhi या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है A Indira Gandhi indoor stadium New Delhi. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वालखेड़ा स्टेडियम कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपका A Uttar Pradesh, B Jharkhand, C Himachal Pradesh, D Maharashtra. बिल्कुल करेक्ट, इसका आंसर है डी महाराष्ट्र। बालखेड़ा मुंबई में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है? ऑप्शन है A Feroz Shah Kotla stadium, B Gautam Gambhir stadium, C Sheila Dikshit stadium या डी अजित वाडेकर स्टेडियम। इसका सही आंसर है ए फिरोज शाह कोटला स्टेडियम। ये हाल ही में बदल कर रखा गया था नाम इसका। चलिए फटाफट अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिरसा मुंडा एथलेटिक्स स्टेडियम किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है आपका A Dhanbad, B Ranchi, C Dumka या डी जमशेदपुर। इसका आंसर है बी रांची। भगवान बिरसा मुंडा का आंदोलन उलगुलान आंदोलन था। यह आंदोलन 1900 में कॉलेरा के चलते मौत हो गई थी। भगवान बिरसा मुंडा का आंदोलन उलगुलान आंदोलन था और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो कॉलेरा के वजह से हुई थी 1900 में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इंदिरा गांधी स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन है A Himachal Pradesh, B Rajasthan, C Madhya Pradesh या डी उत्तराखंड। बिल्कुल सही, इसका सही आंसर है डी उत्तराखंड। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ये इसका 2 फरवरी, 12 जुलाई, 23 जून, 28 अगस्त। ये आंसर आपको देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजीव ट्रॉफी 2021-2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? A Mumbai, B railway, C C Vidarbha, D Madhya Pradesh. इसका सही आंसर है डी मध्य प्रदेश। मुंबई ने राजीव ट्रॉफी का खिताब 41 बार जीता है। याद रखिएगा, छोटे छोटे पॉइंटों से काफी बार क्वेश्चन कवर हो जाता है। टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर एथलेटिक्स कौन बनी? ऑप्शन है आपका A William, B Laurel Hubbard, C Chris Moiser या डी फ्रिक हैगर। इसका सही आंसर है बी लोयर रॉयल हर्बल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मई 2022 में संपन्न हुई गोल्ड, मई 2022 में संपन्न हुई गोल्फ प्रतियोगिता डच आपने 2022 का खिताब किसने जीता है? आइए एक बार देख लेते हैं। ऑप्शन है A Ryan Fox, B Adrian Meronk, C Sebastian Soderberg या डी विकेट पेरेज। इसका सही आंसर है विक्टर पेरेज। ये फ्रांसीसी गोल्फ खिलाड़ी है। ठीक है, प्रतियोगिता का खिताब जीता है इन्होंने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मई 2022 को पुणे में आयोजित महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? ऑप्शन है आपका A Supernova, B trail blazer या सी बेरोसिटी या डी टास्कर्स। इसका सही आंसर है ए सुपरनोवा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 2 मई 2022 सपन हुई भारत का पुरुष फुटबॉल चैंपियनशिप संतोष ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शन है आपका A Kerala, B Paschim Bengal, C Odisha, D Karnataka. इसका सही आंसर है ए केरला। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की पदक तामिल तालिका में कौन सा राज्य शीर्षक पर है? A Haryana, B Maharashtra, C Uttar Pradesh, D Manipur. इसका सही आंसर है ए हरियाणा। चार से तेरह जून 2022 तक तीसरे भारतीय युवा खेल आयोजित किया, किए गए थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये जो क्वेश्चन है बहुत important है, ये बार बार रिपीट हुए क्वेश्चन है, तो आप लोग एक बार ध्यान से क्वेश्चन सब देखिए। किसी भी क्वेश्चन में कोई दिक्कत है तो कमेंट में पूछे ताकि हम लोग आपको वो क्वेश्चन क्लियर करवा दें। फीफा ने फीफा विश्व कप 2026 में मेजबान शहरों के नामों की घोषणा कर दी है। यह विश्व कप कितने शहरों में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है ए बारह, बी चौदह, सी सोलह, डी अठारह। इसका सही आंसर है सी सोलह। सोलह जून 2022 को दुनिया के शीर्षक फुटबॉल स्थान फीफा ने फीफा विश्व कप 2024 के लिए 16 मेजबान शहरों की घोषणा की है।
आईपीएल में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड किस गेंदबाज के ने बनाया है? ऑप्शन है A Bhuvneshwar Kumar, B Piyush Chawla, C Bumrah या डी लसित मलिंगा। इसका सही आंसर है सी इवनेश बुमराह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का कौन सा राज्य जनवरी 2023 में पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? ऑप्शन है आपका A Kerala, B Andhra Pradesh, C Karnataka, D Uttar Pradesh. इसका सही आंसर है ए केरला। चलिए दोस्तों, एक चीज़ आप लोगों से पूछ लेते हैं। हम लोग जो क्वेश्चन या जो वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहे हैं, उससे आप लोगों को कितना फ़ायदा हो रहा है? आप लोग जैसे पहले भी क्वेश्चंस देखे हैं और अब भी क्वेश्चंस देख रहे हैं, वो किस टाइप के हैं? आप लोग को अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट में ज़रूर बताइए, ताकि आगे से हम लोग इस चीज़ का ध्यान दे पाए और आप लोगों को अच्छे से तैयारी करवा पाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।